बोवी देवल और उनकी पतनी तानिय देवल ने 26 साल गिरा मनाई इस कपल ने 1996 में शादी की और 2001 में अपने पहले बचे आरेम देवल का स्वागत किया जबकि उनके दूसरे बेटे धरम देवल का जरम 2004 में हुआ था शादी के 26 साल पूरे करने के राद बोवी देवल और तानिय देवल ने इस्टाग्राम पर प्यारी सी तस्वीर शेर की है इस तस्वीर में बोवी और तानिय एक रेस्टोरेंट में एक दूसरे के प्यार में खोई हुए नजर आ रहे हैं जहां बोवी देवल हरे रंग की casual टीशेट में नजरा रहे हैं वही तानिया ने floral outfit पहना हुआ है फोटो में दिख रहा है कि बोवी देवल उनके गालों को चूमने के लिए जुके हुए है फोटो शेर करते हैं बोवी देवल ने caption में लिखा मेरी life line इसके साथ ही उन्होंने दिल वाले images भी शेर किये पोस्ट पर comment section में फैंस ने शुब कामनाओं की बोचार कर दी है इस पर actor चंकी पांडे ने लिखा हैपी हैपी एनिवर्सरी डियर तानिया और बोवी हुमा कुरेशी चंदन राय सनियाल अध्याय सुमन और सीमा खान ने भी इस पोस्ट पर comment किये हैं एक फैन ने पोस्ट पर comment किया उपसूरत वही एक अन्य फैन ने लिखा what a couple एक इंस्टाग्राम यूजर्स ने लिखा आप दोनों कितने romantic लग रहे हैं बता दे कि बोवी देवल एक्टर धर्मिंदर और परकाश कोर के बेटे हैं उन्होंने अपने अभियन करेर की शुरुआत 1995 में परशाथ से की थी बाद में वह गुप्त सैनिक बादल बिच्चु और प्यार हो गया अजनभी और हमरा जैसी फिल्मों में दिखाई दिये आखरी बार वह आखरी बार 2022 में फिल्म लव होस्टल में साने मनोत्रा और विकरांत मैसी के साथ नजराई थे वह फिल्म निर्मादा परकाज जहां कि हिट सीरिज आश्रम के तीसरे सीजन के तयारियां शुरू कर रहे हैं यह 3 जून को MX Player पर रिलिज होगी